Current affairs, GK tricks, maths tricks, reasoning tricks और जॉब अलर्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
नमस्कार दोस्तों, आरपीएससी की जो एसआई की भर्ती है वो वापस से रीओपनिंग हुई है उसकी। तो जो दोस्त फॉर्म भरने से बच गए थे तो वो फॉर्म वापस से भर देना, और जिसने नहीं भरा है वो भी इसमें फॉर्म भर देना। मैं इसकी पूरी जानकारी बताऊंगा, वीडियो लास्ट तक देखें और नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दे और पुराने हो तो वीडियो देखें मजे लें। देखो शुरू करते हैं। जो आप पेज देख रहे हैं इस पेज का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और मैं फॉर्म भी भरता हूं। अगर आपको किसी को फॉर्म भरवाना है तो मुझे कमेंट कर देना, ठीक है। देखो स्टार्ट करते हैं। ये जो एसआई की जो भर्ती है ये पहले फरवरी में निकली थी, ठीक है। अब इसकी डेट को बढ़ा दिया गया है और तेईस
जाएगा फिर।
जून यानी कि तेईस जून 2021 तक आप इसके फॉर्म भर सकते हैं और फीस वीस भी तेईस जून 2021 तक ही आप जमा कर सकते हो। एग्ज़ाम एग्ज़ाम के ठिकाने नहीं है इसके अभी। और देखते हैं इसका कि जो पेमेंट कितना लग रहा है। तो साथियों अगर आप जनरल, ओबीसी और ईवीएस में हो तो आप साढ़े तीन सौ रुपये दो, और अगर आप ओबीसी में हो तो ढाई सौ रुपये, और अगर आप एसटी एससी के हो तो एक सौ पचास रुपये की आपकी फ़ीस लगेगी और आपका फॉर्म भर जाएगा। महिलाओं को यहाँ पे कोई रोल नहीं है, यानी कि महिलाओं के लिए भी इतनी फ़ीस लगेगी। age limit देख लेते हैं कि उम्र उम्र के हिसाब से क्या है। तो देखो सब छोटे से छोटे अगर आपकी उम्र बीस साल होनी चाहिए और मिनिमम यानी कि पच्चीस साल, यानी कि बीस से पच्चीस के बीच में अगर आप होगे तो ये आपका फॉर्म भराएगा, वरना नहीं भराएगा। अब आप गणना कैसे करोगे? तो भैया एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक से अपन को जोड़ना है कि अपनी उम्र कितनी हो रही है। दोस्तों इस वैकेंसी में आठ सौ सत्तावन पोस्ट हैं और पोस्ट में क्या क्या है <clears throat> देख लें, यहाँ पे आप पढ़े लिखे हो फिर बता देता हूँ। Sub inspector non TSP और टीएसपी में अलग अलग है। टीएस नॉन टीएसपी में छः सौ तिरसठ व्यक्ति की वो अपॉइंट करेंगे, इसमें महिलाएं भी शामिल है, और पुरुष टीएसपी में इक्यासी व्यक्ति, ठीक है। और सब इंस्पेक्टर आईबी इसमें भी नॉन टीएसपी का तिरसठ और टीएसपी का एक। इन सभी की ये जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांग रहा है bachelor degree in any stream, मतलब बीए होनी चाहिए। Paltoon commander के लिए नॉन टीएसपी में अड़तीस है, टीएसपी में इसके पद ही नहीं है। और sub inspector MBA MBC में इसके ग्यारह टीएसपी में, ठीक है। उसके अलावा और अगर आपको एसटी एससी की जो अगर कास्ट वाइज अगर यहाँ पे डिटेल देखनी तो आप देख सकते हो कि non TSP, TSP, OBC के कितने पद थे, ठीक है। ये आप देख लेना वीडियो पोस्ट करके, और इसका स्क्रीनशॉट भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो वहाँ से देख लेना। कैटेगरी देखते हैं, फिजिकल एलिजिबिलिटी। अगर आप एसआई का फॉर्म भर रहे हो तो अगर आप पुरुष हो तो आपकी हाइट एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, और आपका चेस्ट यानी कि आपका सीना इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी कि इक्यासी होना चाहिए। और आप फुलाओ तो पाँच सेंटीमीटर का फुलाओ, ठीक है। और अगर आप पुरुष हो तो आपके लिए वजन की कोई सीमा नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप महिला हो तो आपकी हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर की होनी चाहिए। महिलाओं की चेस्ट चेक नहीं की जाती, महिलाओं का वजन चेक किया जाता है। अगर आप महिला हो तो आपको साढ़े सैंतालीस किलो का तो होना ही चाहिए, ठीक है। फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना है, अगर आप फॉर्म भरने की जानकारी रखते हो तो इसी पेज के नीचे यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का बटन है, यहाँ पर क्लिक कर देना। और अगर आपसे नहीं भरे तो मुझे बता देना, मैं आपको फॉर्म भर दूंगा, ठीक है। ये आपको डायरेक्ट एस एस ओ पर लॉगिन कर देगा। आपकी एस एस ओ I D सभी की बनी होगी, जिसकी S S O I D नहीं बनी हुई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना, मैं इसकी नई नई मैंने वीडियो बनाई हुई है तो मैं वहाँ से आपको बता दूंगा, ठीक है। हो गया ये रहा, ठीक है। तो नए नए जो जॉब की जो रिक्वायरमेंट है तो उन वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। और दोस्तों ये जो पेज आप देख रहे हैं इस पेज का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। ये महज मैंने आप एक डिटेल बताई है, ठीक है। धन्यवाद।
hamari maths mental.
दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, लाइक, कमेंट और शेयर करें।
धन्यवाद।